नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कढ़ी पत्ते के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। देखिए इस पौधे की कितनी अच्छी ग्रोथ हो गई है। जब पौधों को नीचे ज़मीन में लगा लिया जाता है तो उनकी बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो जाती है। इस प्लांट के पत्ते खाए जाते हैं, इसीलिए इसे हर घर में लगाया जाता है। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा कि इस प्लांट को कब लगाना चाहिए, इसमें कितना पानी देना चाहिए और कौन सी खाद इस पौधे के लिए अच्छी रहती है। बरसात के सीज़न में इस पौधे के नीचे छोटे-छोटे पौधे उग जाते हैं और आप उन पौधों को लगा सकते हैं। मैंने भी एक छोटा सा पौधा ही इसका लगाया था और अब देखिए ये कितना बड़ा पौधा बन गया है। मैंने इसका तीन इंच का छोटा सा पौधा लगाया था और अब देखिए इस प्लांट की हाइट पाँच फीट से भी अधिक हो गई है। इस प्लांट को कटिंग से भी तैयार किया जा सकता है। बरसात के मौसम में आप इसकी पाँच से सात इंच लंबी कटिंग काट कर रूटिंग हार्मोन लगाकर लगा लीजिए, इसकी कटिंग ग्रो हो जाएगी। यदि आपके पास रूटिंग हार्मोन पाउडर नहीं है तो आप एलोवेरा जेल या शहद लगाकर भी आप इसकी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट की कटिंग लगाने के लिए बालू मिट्टी या रिवर सैंड का इस्तेमाल कीजिए। कटिंग लगाते समय भी हमें कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। जब हम इसकी कटिंग लगाते हैं तो उसे ऐसी जगह ना रखें जहां अधिक सनलाइट आती हो। उस कटिंग को आप ऐसी जगह रख दीजिए जहां बिल्कुल भी सनलाइट नहीं आती हो। पंद्रह से बीस दिनों तक उसको ऐसी छायादार लोकेशन में ही रख दीजिए। किसी भी पौधे की कटिंग लगानी हो आप उसे बीस से पच्चीस दिनों के लिए छायादार लोकेशन में रख दीजिए तो ही उस कटिंग में रूटिंग शुरू होगी। कई बार हम उस कटिंग को ऐसी जगह रख देते हैं जहां अधिक गर्मी होने की वजह से वो कटिंग सूख जाती है। अब बरसात के मौसम में देखिए इस पौधे में नई ग्रोथ शुरू हो गई है और नई नई ब्रांचेज निकल रही हैं। ये देखिए, जब पौधे की नई ग्रोथ हो रही हो तो आप उस टाइम उसकी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। वैसे बरसात के मौसम में लगभग सभी पौधों की कटिंग आसानी से ग्रो हो जाती है। जब पौधों को गमलों में लगाया जाता है तो अधिक खाद और फर्टिलाइज़र की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि गमले में थोड़ी मिट्टी होती है और उनको आवश्यक न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाते हैं। ज़मीन में लगे हुए पौधों को किसी भी प्रकार के खाद की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ये देखिए, ये पौधा दो साल लगभग हो गया है और मैंने इस पौधे में किसी भी प्रकार की खाद नहीं डाली है। मैं इस पौधे में केवल पानी डालता हूँ, इसके अलावा मैंने इसमें कुछ भी खाद या फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल नहीं किया है। कढ़ी पत्ते के पौधे में केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि हम इसके पत्तों को खाने में यूज करते हैं और केमिकल फर्टिलाइज़र हमारी सेहत के लिए नुकसानदायक होता है। ब्रांच की प्रूनिंग करने से पौधे घने बन जाते हैं। यदि ये पौधा घना नहीं है तो आप इसकी ब्रांचेज को भी प्रून कर सकते हैं। जब इसकी एक ब्रांच को प्रून करते हैं तो वहाँ से दो या तीन ब्रांचेज निकलती हैं, जिससे ये पौधा घना बन जाता है। देखिए, इस पौधे के सीड्स भी बनने शुरू हो गए हैं। जब पौधों के सीड्स बनने शुरू हो जाते हैं तो इसके नीचे नए-नए पौधे अपने आप उगने लगते हैं।
क्योंकि हम इसके पत्तों को खाने में यूज़ करते हैं, इसलिए इसके पत्तों पर कभी भी केमिकल इंसेक्टिसाइड या केमिकल पेस्टिसाइड का स्प्रे ना करें। अब हम इस प्लांट के लिए वाटरिंग की बात करेंगे कि इस प्लांट को कितना पानी देना चाहिए। ये एक ऐसा प्लांट होता है जिसे आप हर रोज़ पानी दे सकते हैं। जितना आप इसमें रेगुलर वाटरिंग करोगे उतने ही इसकी अच्छी ग्रोथ होगी। ये पौधा ओवर वाटरिंग को पसंद करता है। ज़मीन में लगे हुए पौधे में आप चाहे जितना पानी डाल सकते हैं, ये पौधा ओवर वाटरिंग से नहीं सूखेगा। गमले में लगे हुए पौधे में थोड़ा पानी का ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि जब गमले का ड्रेनेज होल ब्लॉक हो जाता है तो वह पानी बाहर नहीं निकल पाता है, जिससे इसकी स्टेम गलने लगती है। इस प्रकार आप अपने कढ़ी पत्ते के पौधे की देखभाल कीजिए। यदि आपको इस चैनल की वीडियोज अच्छी लगती हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.